सेनम देच्छामी जब लगातार आठ दिन तक ये कथाएं चलती है इसमें जो पांचवे दिन की कथा आती है कहानी आती है वो आती है सम्मा सती यानि चार आपने पहले जो इसके अंग हैं जो आठ अंगों का ये मार्ग है दुनिया का नोबल मार्ग यानि सबसे ज़्यादा अच्छा और सबसे ज़्यादा आदर्श जो रास्ता है किसी पाप मुक्त इंसान के होने का वो ये इसका पांचवा पड़ाव है पांचवा दिन है पूरे पूरे दिन ये कहानी बताई जा सकती है हजारों इसके उधारन है और हजारों तरह से ये बत तो आज के समय में सती का जो मतलब है वो इस मतलब से यानि की मैमोरी से बना दिया गया है मैमोरी को ही सती कहने लगे हैं मगर पुरानी भाषा में बुद्ध के समय या बुद्ध से पहले जो सती सद है वो बहुत important रहा है सती का मतलब है जागरित रहना देखना आखों के परे देखना यानि आखों से तो आप देखते ही हैं आखों के परे देखना और 365 दिन 24 गंटे विजिल यानि कि लगातार समझना जागवित रहना देखना सही तरी से देखना यानि कि एक तो आप देख रहे हैं आँखों के परे गरत तरी के सिरख देख सकते हैं कोई पाप मुक्त बात भी कर सकते हैं और एक सही देखना है जो पाप रही थो जिसमें पाप ना हो वो सम्मा सती कहलाता है दरसल ये जो सम्मा सती है ये पूरे एट फोट पाथ यानि जो आठांगिक याठांगिक मार्ग है उसका सबसे महत पुन पड़ाव इसली है तो कि ये 24 घंटे आपको लगाता रिसमें काम करना है इसके बाद जो आता है वो समादी आता है और ये समादी का एक फिल्ड आता है है क्या सती सती को अगर आप देखेंगे क्योंकि बुद्ध की जो सती है आज की जो इसमती जिसको बोलते कहते हैं मैमोरी यानि की मैमोरी आपकी है मगर मैमोरी का उस समय से कोई लेना देना नहीं है मैमोरी होता है याद दास्त और सती होता है जागरित रहना यानि किसी चीज को याद करना और जागरित रहना इसमें जमीन आस्मान का अंतर है क्योंकि धम्म को खराब किया गया तो धम्म के जो सद्ध हैं, जो शब्द हैं, जो वर्ड हैं उनके मीनिंग भी बदले गए, तोड़े गए, मरोड़े गए सती पूरी दुनिया में, पूरे भारत में आज भी बहुत इंपोर्टेंट चीज या वस्तु या जो काय करम है जो क्रिया है वो मानी जाती है और है और रहेगा दरसल लगातार लगातार बरोबर बरोबर अगर आप पहचान सकते हैं कि जो क्रिया और जो करम हम कर रहे हैं, वो कैसा करम है, कैसा करम नहीं है तो आप फिर सम्मेक सती में आ सकते हैं यानि एक एक सम्मेक सती हो गई और एक सम्मेक सती हो गई असम्यक क्या होगी जब आप पहचान ना पाएं ना पाप को और ना ही पुन्ने को पहचान पाएं तो वो असम्यक होगी जागरतों हैं मगर आपको यह अंताजा नहीं है कि जो यह कर्म हो रहा है यह क्रिया हो रही है यह पाप में है यह पाप मुक्त है या अच्छा है या खराब है मगर अगर आप सम्यक सती में हैं और 24 घंटे बिजन हैं तो फिर आप ये पहचान सकते हैं कि जो काम मैं कर रहा हूँ या जो काम कोई कर रहा है या जो काम हो रहा है यो काम अच्छा है या नहीं है ये सम्यक सती होती है धुद्ध के समय में जो ध्यान सादना में लोग बैठते हैं या ध्यान सादना में ना भी बैठे हैं चलते रहते हैं या बैठे रहते हैं या कहीं आराम कर रहे होते हैं तो इस चार मुद्राय होती हैं या तो खड़े होना या चलना या बैठना या सोना इन चारों आवस्थाओं में जो सरीर की करिया होती है उसमें 24 गंटे आदमी विजल रहता है कमाल की बात यह है कि सोते समय भी वो सपनों में भी जाज़दत रहता है कि सपना भी असमय किया पाप वाला नहीं देख सकता देखेगा तो उसको दूर करना पड़ेगा यह सम्यक्सती होती है और सम्यक्सती में कोई भी पाप कर्म सरीर के अंदर नहीं आना चाहिए 24 गंटे आपको पहरेदारी रखनी पड़ती है कि यह पाप कर्म है और यह सरीर के अंदर आ रहा है इसको रोका जाए और उसको रोकना होता है क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आप समाधी में आगे परवेश नहीं कर पाएंगे आगे फिर जागरत नहीं रहेंगे तो आगे फिर आप किसी भी हलत में मुक्त अवस्थाव तक नहीं पहुश पाएंगे चार तरह की सतियां होती है चार तरह की जो mindfulness है यानि जागरती है वो चार प्रिकार की main main है इसके आगे की और बहुत सारे part छोटे छोटे बारिक है अना पाना सती में क्या करना होता है आना पाना सती में जो आपका सांस है आना पाना का मतलब है सांस का आना और जाना आना और जाना तो आना जाना आपको देखना है इसकी जागरती रहनी है इसमें विजल रहना है इसको बड़ावर देखना है, इसको महसूस करना है, कि ये जो सांस आ रहा है और ये जा रहा है, ये नैचुरल है या नहीं, इसकी पैचान कैसे है, इसकी पैचान ऐसे है, कि अगर आपका सब कुछ ठीक है, आप कोई चोड़ी नहीं करते, कोई वेपचार नहीं करते, कोई कत काम नहीं कर रहे हैं, कहीं है कोई संपदैक दंगा नहीं करा रहे हैं, कहीं कोई आपस वहाईचारा नहीं बिगाड़ रहे हैं, सब का ध्यान रख रहे हैं, तो आपकी सांस निर Whats, कोई संस निरुनतर एक स्पिर्ट से अगर आप नुकसान करते हैं किसी का, कोई मन में बुरा विचार लेके आते हैं, कोई पाप वाला विचार लेके आते हैं, खाली विचार ही लेके आते हैं, करना तो बहुत बात की बात है, तो आप देखेंगे कि आपकी जो सास है वो अनियमत हो गई है, यानि कि वो अब कबी कुछ हो रहा है तो आपकी जो आना-पान सती है आप इसको नहीं चल रहा है या नहीं चल नहीं जिन लोगों को हापτο की इसी एक्षिडन्ट की वैसे शरीर में हो जाए तो अलग बात है, मगर अगर आप स्वस्त है जगे दे रहे हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, और फिर भी आपका सांस उपर नीचे है, तो आप अपने मन को देखिए, आपकी सती ठीक नहीं है, आपकी जो विजल है, यानि जो जागरती है, वो ठीक नहीं है, आपको एक गलत काम कर रहे हैं, दूसरा आता है, इसमें काया गत सती, काया नुगत सती क्या होता है, काया नुगत सती होता है, जो सरीर है, उसमें एक ऐसी गती है, उसको देखना, यानि कि जब भी आप कोई पाप करम करेंगे तो आपकी चाल तेज हो जाएगी आपकी आवाज मद्दी पर जाएगी आपकी नांक फूलनी शुरू हो जाएगी आपकी आँखें टेडी मेडी होनी शुरू हो जाएगी आपकी पलकें तेज तेज जपकेंगी दीरे दीरे जपकेंगी, आपके हाथ परव में कंपन हो सकता है आपका ध्यान कहीं और हो सकता है, गदन आपकी टेड़ी हो सकती है आप अपने चेरे को खुजाना सुरू कर सकते हैं हजारों लक्षण हैं काया के काया में विजल के देखने के कि जब भी आप मन में पाप लेके आएंगे आपके सरीर के अंदर कोई ना कोई लक्षन आ जाएगा कहीं कहीं कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ पूरे सरीर में हो रहा होगा विपस्मा साधना करेंगे ना भी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सरीर में कोई गरबर हो रही है ये कायनुगत सती होती है या कायागत सती होती है जागरती होती है आप अगर बिलकुल ठीक हैं तो आपका सरीर बिलकुल कूल रहेगा जैसे सारे जानवरों का रहता है सारे जानवर आराम से नैच्रल वे में रहते हैं और उनके सरीर हम ऐसा बिलकुल इस्तिर रहते हैं, सही रहते हैं फिर आता है वेदनानु सती वेदनानु सती क्या होता है? वेदनानु सती होता है वेदनाओं के अनुसार जागरत होना अब वेदनाओं के अनुसार जागरत क्या है तरसल वेदनाओं जो होती है जब भी हम कोई काम करते हैं सरीर में या कोई भी करिया देखें या सुनगे या कुछ करें तो हमारे सरीर में संसेसन होते हैं संसेसन होते हैं उनको वेदनाय बोलते हैं उनको वेद बोलते हैं इसी वेद के ग्यान को वेद का ग्यान बोलते हैं और ये बुद्ध के समय में बहुत बड़ा हो गया था इसलिए वेद का जो ग्यान है बुद्ध को सबसे जादा रहा है वेदनाओं का ग्यान तो वेदनाओं का जो ग्यान था यानी सरीर की वेदनाओं का सरीर के संसेसन का सरीर में जितनी भी हलचल हो रही है उसका जो ग्यान है उस ग्यान की चागरती होना देखना ये तीसे नमबर पर आता है कैसे आता है जैसे चूरी पकड़ी गई किसी की तो सरीर में पूरे में जंजनाहट हो गई और वेदना बहुत ज़्यादा आ गई सरीर गरम हो गया, कान गरम हो गई, आँखें लाल हो गई, आवाज बंद हो गई, कापना सुरू कर दिया या कहीं को चोरी की और पुलिस का नाम आ गया तो हाथ तर कापना सुरू हो गई के उका तो पिशाब भी निकल जाता है टटी भी निकल जाती है डर की वैसे वेदना इतनी ज़्यादा तीवर बढ़ जाती है ऐसे अचानक किसी डाकुच और को देख लेते हैं तो आवाज भी नहीं निकलती है यानि कि सम्वेदनाय वेदनाय बदल जाती है तो ये वेदनानू जो सती है ये वहाँ आती है और चोथी एस में धम के अनुसार यानि कि धम के अनुसार जो सती है क्या है धम मानु सती यानि धम के अनुसार सती अब धम क्या है धम है कोई भी जो पाठ है जो अपने जो उसका करेक्टर होता है जो गुण होता है उसके नुसार कोई भी सरीर का द्रवय या पार्ट जब बदलता है और वो लगातार बदलता रहता है और वो में लगातार गती शीलता होती है वो लगातार बदलते रहते हैं उनका गुण फिक्स होता है उनका सभाव फिक्स होता है उसको देखना जैसे आपने गरम पानी पिया तो गरम पानी अगर आप पियेंगे तो सरीर में गर्मी लगती है तो आप देखिए कि गरम पानी का जो गुण है धरम है वो कैसा है आप ठंडा पियेंगे तो सरीर में कैसा महसूस होता है अगर का पानी पीएंगे तो कैसा महसुस होता है और आप अगर सामने कोई क्रिया हो रही है और कोई अगर पिट्टी क्रिया हो रही है या कोई एक्ट कर रहे हैं तो उस एक्ट का देखिए सरीर पे क्या फरक पड़ता है कैसे उसके गुनधरम काम करते हैं और कैसे आपके सरीर में एंटर करते हैं यह धंबानुसती है तो धंबानुसती सारे सतियां मिलाके धंबानुसती सबसे बड़ी होती है क्योंकि यह नेचुरल आपको बहुत बारिक बारिक तरीके से बताती है कि धंब के अनुसार प्रिकति के नुसार जो एक्ट हो रहा है उसके नुसार सरीर की एक एक कणूगी क्या कारे करता है क्या काम करता है और आपका सौफ्टियर कैसे काम करता है जो मन में भरा हुआ है वो कैसे काम करता है धम के रवसार अपने गुण के रवसार अपने काइपटर के रवसार तो वो धमानों सती हो गया आपने जो जागरती है वो तीन सो पैश्ट दिन चौबिस घंटे और हर छड़ हर सेकिंड सोते जागते इसमें रहना है अगर आप इसमें ऐसा नहीं रहेंगे तो फिर ये फायदेवंद नहीं रहेगी और आपको सम्मेक में रहना है यानि कि राइट जो माइन्ट्फुल्नेस है राइट जो जागरती है उसको देखना है wrong को नहीं देखना है, गलत को दूर करना है इसे जानना बहुत आसान होता है खास्तों से जो विपस्ना साधना करते हैं उनके लिए जो सती सब्द है वो आज भी बहुत ज़्यदा famous है आपने देखा होगा जो सती सावित्री है यानि कि सावित्ति की महिलाएं जो सती की इस उंचाई तक जाती थी उनको सती सावित्ति बोलते थी जो इस उंचाई तक जानकारी हासिल करती थीं विपस्ना साधना और धंड कानुसार उनको सती बोटते थे और सावत्ती जादा थी इसनिया सती सावत्ती के नाम से पिरसद हो गई महिला हैं बाद में सती को बहुत जादा जब खराब किया गया तो उन महिलाओं को जिंदा जलाने का जो प्रोसेस है जो कल्चर है वो डबलब की गई और उन सती महिलाओं को जलाया गया बाद में जो महिलाओं थी जो जिनके पती मर जाते थे वो धमों में चली जाती थी और महा जाके स सती के नाम से चलाने लगे और सती माता के मंदिर बने लगे। असल सती माता का मंदिर वो होता है जो महिला बहुत जादा धम में आगे चली जाए और सती पठान तक यानि सती पठान तक पहुंच जाए। सती पठ्ठान एक process होता है जो भगवान बुद्ध ने बहुत important तरीके से बताया है दो बार महा सती पठ्ठान और सती पठ्ठान सूरत है जिसके तहत में कोई व्यक्ति साथ दिन के अंदर भी मुख प्राप्त कर सकता है लिबरेट हो सकता है वो अपने सारे दुखों को जीते मंदर होने लगे मेरे एक दोस्त हैं जो अरियाना है जो हरियों का याना है जिसको आज के समय में कुरू परदेस या उस समय कुरू परदेस बोलते थे अगर वहां एक सफीदो नाम की जगे है उस सफीदो में वो सती के हर साल में अपने माता पिता की याद में वहां जाते ह रहे होंगे ऐसे सती के मंदर जगे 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 बहुत सारे हैं जहां बहुत सारे सती लोग आदमी या औरत बहुत ज़्यादा सती होके वहां सती में परस्थापित होके और स्थापित होके वहां पहुंचे हुए और उनकी इस्तुप उनकी याददास वहाँ है नसल जो सती है सती नाम इतना फेमस है कि सती के नाम से बहुत सारे नाम आज भी हैं जैसे सती इद्ध यानि सते इंद्ध जो बोलते हैं वो सती इद्ध को सते इंद्ध बोलते हैं सती इंद्ध कर गया या सती जा इस माने इसी यानि कि इसी जो इशी होता है इसी होता है उसको इसी बोलते हैं पाली के अंदर तो सतीस नाम हो गया तो सतीस है या सतेंद्र है या सत्यवान है या सतीवान है या सतीमंतु है ये सारे नाम सती के आज़ भी बड़े फेमस लिये लिये जाते हैं सती पठान, सती मन्तु, सती घोसग, सती संपई, सती संपई का मतलब है सती संपन, सती घोसग का मतलब है सती परित्याग या प्रमाद, सती संबो जंग, सती संबो जंग का मतलब है जो सती है उसके निज के बोज के अंग, यानि के जो बोध के अंग है उसको सती के अंग बोला जाता है सती सम्मोस तो ये सारे के सारे सती हैं और सती को बाद में और भी जादा प्रसायत किया गया और सती की महिमा आज भी बहुत जादा पूरे भारत के अंदर है वो अलग बात है कि वो जो महिमा है वो किसी और नाम से प्रसायत है मगर सती की महिमा आज भी है ये सती वही आता है जो आश्टाइंग मार के अंदर उस नाम को जाना जाता है बहुत सारे नाम जैसे सतिजा, सतिमन्तू, सतिवान, सत्वान, सत्यवान, सतिया, सातिया, सतिंद्र, सतिपाल, सत्पाल, सतिनाम, सतनाम, सत्वानी, सत्यवानी, सतियत, सतत, सतिवीर, सत्वीर, सत्वीर, सत्वीरा, सतिकाया, सत्काया, सत्लोग, सत्ते, सत्तू, सत्ता ये सारे सारे डाम सती और सत से बने और बाद में आते गए बाद में सती और सत को लोग सत करें लगे जबकि सती से सत बना और सत से सचे ऐसे करके सच में आने लगे मगर ये उस समय के हिसाब से ठीक नहीं है क्योंकि जो सत है उसको बोलते हैं सच बोलते हैं और जो सत है उसका मीनिंग अलग तरह का होता है इसलिए सत में और सच में जमिन आस्मान का अंतर आता है अगर आपको कहीं आसपास में कोई सती मंदर या सती धाम या सती पूजा या सती माता का मंदर या सती देपी या सती के नाम से कोई भी ऐसी जगे मिले जहां कोई थूप या सूप या कोई इस्ट्रक्शर बना हुआ है कोई बॉडी बने हुई है तो आप बेख़ौफ होके य या मत्त को प्राप्त किया और लोगों ने उनको माना और उनकी यादधास में वहां कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ बनाया धान से देखेंगे तो सती के सारे के सारे जितनी भी जगे हैं वो पुराने कहीं न कहीं बुद्ध स्थल से जुड़ी हुई आपको मिलेगे या तो वहां कमल का फूल मिलेगा, या हाती मिलेगा, या बैल मिलेगा, या घोडा मिलेगा या वहाँ आपको शेर मिलेगा या वहाँ आपको कोई धमचक्र मिलेगा या वहाँ कोई तिर्सूल का निशान मिलेगा या वहाँ कोई आपको संख मिलेगा या कोई धमचक्र का कोई हिसा मिलेगा आठ वाला तिली का होगा या 24 का होगा या 12 का होगा या 32 का होगा या 32 का होगा कोई ना कोई धमचक्का वहाँ मिलेगा या स्वास्ती का चिन मिलेगा वहाँ पे उल्टा बना हुआ मिलेगा ये सारी चीज़ें वहाँ कहीना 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 कहीन आपको पहचान में मिलेगी आप अगर ध्यान से मारका पांचमा हिस्सा अगला हिस्सा आता है समाधी धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते है उसको डाउनलोड कर सकते है उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते है या अपनी कमेंट रिक कर सकते है उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते है उसका print material भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका audio change कर सकते हैं उसका video ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी video का या सारी video का इस्तमाल कर सकते हैं यह हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपना काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सब ही देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब डाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगम सरनं गच्छामूं संगम सरनं गच्छामूं तूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामूं संगम सरनं गच्छामूं तूतियं पी दम्ममर सरनं गच्छामूं तूतियं पी दम्ममर सरनं गच्छामूं संगम सरनं गच्छामूं तूतियं पी दम्ममर सरनं गच्छामूं तूतियं पी दम्ममर सरनं गच्छामूं पी सर्णम सर्णम कच्छामी, ततियं पी बुद्धम सर्णम कच्छामी, ततियं पी धमम सर्णम कच्छामी, ततियं पिनदों सेइनों गच्छामू ततियं पिनदों सेटों गच्छामू